नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि देफाजम 6 टाबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, देफाजम 6 टाबलेट को कैसे लेना चाहिए, और देफाजम टाबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक् को कैसे कम किया जा सकता है, देफाजम एक ब्रैंड नेम है, देफाजम टाबलेट के अंदर सौर्ट कंपोजिशन दिफलाजा को छे एमजी होता है, देफाजम टाबलेट एक स्टेरोइड दवा है, देफाजम टाबलेट का उप्योग अस्थमा होने पर, नजला होने पर, एलर्जी होने पर, औस्कियो आर्थराइटिस होने पर, रूमेटोर्ड अर्थराइटिस होने पर, लूपस होने पर, मल्टिपल स्क्लेरोसिस होने पर और कैंसर के इलाज में देफाजम टैबलेट का उप्योग किया जाता है. इसके अलावा बहुत प्रकार के तवचा रोगों में जैसे डर्मेटाइटिस होने पर, एक्जिमा होने पर, सोराइसिस होने पर, तवचा पर कोई एलर्जी होने पर और तवचा पर खुजली होने पर आधी कंडिशन्स में भी देफाजम टैबलेट का उप्योग किया जाता ह ओर्गन ट्रांस्प्लांट के बाद भी डॉक्टर डेफाजम टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जिसकी वजह से हमारे शरीर का इम्म्यून सिस्टम ट्रांस्प्लांट किये गए ओर्गन को रिजेक्ट नहीं कर पाता है। और ट्रांस्प्लांट किया गया नया ओर्गन आसानी से काम कर पाता है। देफाजम टैबलेट शरीर में इंफलमेशन यानी सूजन को कम करती है। इसलिए इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशन्स हैं जिनमें आपका डॉक्तर डेफाजम टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की डेफाजम टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। अगर आप डेफाजम टैबलेट का सेवन लंबे समय तक या ज्यादा डोज में करते हैं, तो डेफाजम टैबलेट की वज़े से साइड इफेक्स होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। इसके अलावा डेफाजम टैबलेट की वज़े से चक्कर आना, शरीर में ठकान होना, भूप का बढ़ना, वजन का बढ़ना वनींद ना आने की समस्या भी हो सकती है। इम्म्यूनिटी कमजोर हो सकती है। लंबे समय तक डेफाजम टैबलेट का सेवन करने की वज़े से लिवर डैमेज व औस्टियोपोरोसिस हो सकता है। देफाजम टैबलेट की वज़़ से ब्लड शुगर लेवल अधिक हो सकता है। और डाइबिटीज होने का जोखिम भी अधिक हो जाता है। देफाजम टैबलेट की वज़़ से शरीर की घाव भरने की क्षमता कम हो सकती है। और कोई चोट लगने के बाद घाव को भरने में लम्बा समय लग सकता है। लंबे समय तक देफाजयम टैबलेट का सेवन करने से आँखों में कैट्रेक या ग्लुकोमा हो सकता है, जिसकी वज़से आँखों की देखने की द्रिष्टी कम हो सकती है. लंबे समय तर देफाजयम टैबलेट का सेवन करने से शरीर की तवचा पतली हो सकती है और तवचा पतली होने की वज़ा से तवचा में दरारे पड़ सकती है देफाजम टैबलेट की वज़ा से ब्लड प्रेशर अधिक हो सकता है और शरीर में सोडियम का लेवल अधिक हो सकता है और पोटैशियम का लेवल कम हो सकता है देफाजम टैबलेट की वज़े से गर्दन, चेहरे, पेट और शरीर के अन्य हिस्सों में असामान्य रूप से फैट का जमाव हो सकता है जिसकी वज़े से चेहरे, पेट या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है देफाजम टैबलेट को बच्चों को लंबे समय तक देने से बच्चों की ग्रोथ प्रभावित हो सकती है और बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है देफाजम टैबलेट की वज़े से शरीर पर बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है और महिलाओं में चहरे पर भी बालों की ग्रोथ अधिक हो सकती है इसके अलावा महिलाओं के मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं अब हम डिस्कस करेंगे की डेफाजेम टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। TB होने पर, Diabetes होने पर, Viral या Fungal Infection होने पर, Thyroid की बीमारी होने पर, पेट में अलसर होने पर, Kidney या Liver की कोई गंभीर बीमारी होने पर, औस्कियोपोरोसिस होने पर, और Myasthenia Gravis होने पर, आधी कंडिशन्स में डेफाजेम टैबलेट को बहुत ही सामधानी से दिया जाता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना डेफाजेम टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए डेफाजेम टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेकमेंडेड नहीं है। अब हम डिसकस करेंगे की डेफाजेम टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। देफाजम टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। देफाजम टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है। इसलिए डॉक्त की सलाह के बिना डेफाजयम टैबलेट को लेना शुरू नहीं करना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे की डेफाजयम टैबलेट की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कैसे कम किया जा सकता है डेफाजयम टैबलेट की वज़से होने वाले साइड इफेक्स को कुछ बातों का विशेश ध्यान रखकर कम किया जा सकता है। देफाजम टैबलेट की वज़़ से हड्डिया कमजोर हो सकती है। इसलिए हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्यय पदार्थों जैसे दूट, दही, सोयाबीन वपनीर आदी का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। या आप कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स भी ले सकते हैं। इसके अलावा कच्चे फलों, सबजियों का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। और हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका डेखाजैम टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।